दोस्तों, हम आपको दिखाएंगे आज जो बाढ़ आया था वहाँ पे बाढ़ के बाद खेत का क्या स्थिति है और उसमें फसल है कि नहीं, धान हुआ कि नहीं हुआ, वो आपको दिखाएंगे। किसानों को इसमें काफ़ी नुकसान हुआ है और उस ज़मीन पे खेती नहीं हुआ है और जो लगाए थे धान वो भी बह गए हैं। फिर दोबारा उसमें कोशिश कर रहे हैं कि धान लगाने के लिए, और किसानों को डबल मेहनत लग रहा है उसमें, और लगा भी रहे हैं बहुत लोग, क्योंकि ज़मीन को खाली छोड़ नहीं सकते क्योंकि उसी में जीवन चलता है। तो आपको दिखा रहे हैं वहाँ का लोकेशन जहाँ बाढ़ आया था और बाढ़ के बाद जो पानी खाली हुआ है वहाँ का स्थिति क्या है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक लाइक ज़रूर करें और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो आइए आपको दिखाते हैं वो किसान का खेत जहाँ फसल लगा था और बाढ़ में डूब गया था। काफ़ी दिन से बाढ़ में डूबा हुआ था तो जो धान है उगल गया था और बह गया था और इसमें दोबारा खेती कर रहे हैं। तो दोस्तों हमारे वीडियो को आखिरी तक देखते रहिए, आपको अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करें। तो दिखाते हैं उस किसान का खेत जहाँ धान लगा था। यही क्षेत्र है जहाँ बाढ़ आया था, यहीं पे पूरा पानी भर गया था। आप देखिए ये पूरा पानी से लावाला भर गया था ये वाला एक खेत। और जो सामने गांव दिख रहे हैं वो गांव तक पानी पहुंच चुका था। गांव में पानी पहुंचने के बाद बहुत लोग तो कहीं और चले गए थे अपने रिश्तेदार के यहाँ, और क्योंकि जान बचाना है उनको और बाढ़ में अभी कहाँ रह पाएंगे। तो यही खेत है जो किसानों का, इसमें देखिए दोबारा रोपाई किया है। इससे पहले से रोपाई हो चुका था एक बार और, तो धान नुकसान हुआ तो फिर उसको दोबारा रोपाई किया है। और जो ज़मीन तो पीछे दिख रहा है वो खाली है अभी आपका, फिर इसमें रोपाई का काम चल, चलेगा। ये ये है किसान का हाल। और यहाँ नहर वहर नहीं है, आप ऊपर के ही भरोसे में रहते हैं किसान यहाँ पे। और पूरा धान बाढ़ में नुकसान हो गया था। देखिए दे इसमें कल ही लगाए हैं रोपाई, इसमें फिर धान लगाए हैं, रोपाई किए हैं। अभी और किसान लोग लगाए ही नहीं है, खाली पड़ा हुआ है ज़मीन। बहुत दुख होता है ऐसी स्थिति में किसान का जो खेती है नुकसान हो जाता है। यहाँ भी देखिए इस साइड में आपको इधर दिखाते हैं, देखिए यहाँ पे कोपर चला है, फिर दोबारा धान लगाएंगे, इसमें खाली पड़ा हुआ है ज़मीन ज़मीन। और उधर देखिए जो धान है आपका वो कैसे दिख रहा है, छोटा छोटा पूरा बाढ़ में गल गया है। फिर दोबारा से स्टार्ट करेंगे इसको। यहाँ पूरा बाढ़ आया था, पानी ही पानी था यहाँ पे। इस किसान को ये ये पूरा जहाँ तक दिखता है आपको नज़र उठा के वहाँ तक पूरा पानी ही पानी था, बाढ़ ही बाढ़ था। और मैंने वीडियो भी बनाया था यहाँ का बाढ़ का। और धान को देखिए यहाँ का ये गल चुका है पूरा, ये ये दिख रहा है आपको। इसमें फिर दोबारा लगाना पड़ेगा।
गया है।
एक किसान भाई है हमारे हलवा कचौड़ा का, और ये किसानी काम करते हैं बेचारे, जो किसान से जीवन चलाते हैं।
पूरा गया है।
पूरा किसान का जो धान है, बाढ़ है, पूरा नुकसान हो गया,
इधर हाँ हाँ हाँ।
पूरा नुकसान हो गया ना भाई। कितना नुकसान हो गया? आप खेती किए हैं ना धान का?
हाँ खेती किए हैं।
देखो गरीब आदमी है, खेती किए हैं और इसमें खातू वातू लगाए थे ना, और पूरा बह गया बाढ़ में।
हाँ हाँ।
और सरकार इनको मुआवजा मिलना चाहिए, क्योंकि देखिए इनके पैर में तो पैर भी नहीं, इतना गरीबी स्थिति से चलते हैं किसान।
हम्म,
इसके बारे में सोचना चाहिए कि जो बाढ़ पीड़ित है और जो बाढ़ पीड़ित क्षेत्र आते हैं उसको नदियाँ का चौड़ाई कर दे, या पानी निकालने के कुछ साधन करें, और कुछ बाढ़ पीड़ित के लिए खेती बाड़ी के लिए कुछ खाद वाद फ्री दे, क्योंकि जहाँ बाढ़ पीड़ित है वहाँ खाद बच जाते हैं, उसको दोबारा खाद मिलना चाहिए, दोबारा मजदूरी के लिए पैसा मिलना चाहिए। क्यों भाई, सही बोल रहा हूँ ना आपको?
बहुत बहुत खर्चा किए हैं ना।
है, आप भी खेती करते हैं, पूरा नुकसान हो गया आपका, आप कैसे जीवन चलाएंगे, बीवी बच्चों को कैसे पालेंगे बताइए।
नुकसान हाँ हाँ
गोबर खरीदने से काम नहीं चलता है, जो बाढ़ पीड़ित है उनके बारे में सोचना चाहिए, तब तो आगे बढ़ेगा किसान।
हाँ हाँ।
ऐसे में किसान खेती करना छोड़ देंगे, क्यों सर?
हाँ।
ठीक सही बोल रहा हूँ ना मैं आपको, है ना?
सही
सही बोल रहे हैं। ऐसे में कहाँ खेती कर पाएंगे आप?
सही है।
एक बार खेती करें, दो बार खेती करेंगे, नहीं।
तीसरा बार हो गया ना पोला वगैरह डाले थे पूरा गया पूरा बह गया।
देखिए, हाँ देखिए ये तीन बार इसमें खाद डाले थे, इसमें तीन बार खाद डाल चुके हैं, तीन बार फसल लगा चुके हैं, लेकिन बाढ़ उसको पूरा बहा के ले जाता है।
हाँ। हाँ। अभी नहीं लगाएंगे।
अब नहीं लगाएंगे आप।
अब टाइम तो हो गया।
आप देखो टाइम हो गया, बोल रहे हैं आप खेती नहीं करेंगे तो घर कैसे चलेगा आपका, फिर फिर मजदूरी करेंगे बताइए।
वही तो।
ऐसे में कि किसान का स्तर गिरते जाएगा ना, कोई खेती नहीं करेगा फिर धान कहाँ से होगा।
हाँ। तीन बार डाले थे तीन बार नहीं हो गया क्या क्या करेंगे?
करने का मौका मौका भी नहीं है अभी करने का
हाँ है
हाँ।
करने का मौका भी नहीं
मौका भी नहीं है, अब समय निकल गया नहीं।
समय नहीं
देखिए ये है bastar के किसान जो हलवा कचौड़ा है गाँव, वहाँ का है, और पूरा बाढ़ पीड़ित में पूरा पानी पानी भरा था यहाँ पे। और ये बोल रहा है कि तीन बार लगाए थे फसल, बोल रहे थे ती-, तीसरा बार है, उसमें भी पूरा बह गया।
हाँ। यहाँ वहाँ मांग के लगाए थे यहाँ वहाँ से खरीद के लाए थे।
हाँ,
मौका नहीं है ना करने
ओ पूरा
हाँ,
का।
सड़ गया ये यही वाला हो जाएगा अभी नहीं होगा।
वो भी कहाँ होगा पूरा सड़ गया।
पूरा पूरा सड़ गया।
हाँ तीन हाँ तीन बार में गया पूरा।
आप तीन बार फसल लगाए थे, कितना नुकसान हुआ होगा कम से कम आप बताइए,
हो गया होगा।
पूरा गया है आता भी नहीं है।
कितना गया है?
पूरा साफ है।
पूरा साफ हो गया ना। देखिए किसान बोल रहा है पूरा साफ हो गया इसमें, तो सरकार को जल्दी से जल्दी म-, मदद करें, वो अच्छा रहेगा, नहीं तो बेचारे लोग कहाँ जाएंगे। तो दोस्तों देखें आपने खेत का क्या हाल है, और आप ऐसी खेती करेंगे तो कैसे फ़ायदा होगा आपको, क्योंकि जैसे ही आपने धान लगाया, खा-, खातू छींचे उसमें और पानी बहा के ले गया, तो किसान को कितना नुकसान होता है वही जानता है इनका हाल।
और इसके बारे में हम क्या बता सोच सकते हैं, आप सोचिए आगे और कि उनका स्थिति कैसे गुजरता होगा। मुझे तो बहुत तकलीफ़ हुआ कि एक खेत में डबल काम होता है, क्योंकि फिर लगाओ उसी को बाढ़ आ गया तो फिर नुकसान होता है, फिर उसी में डबल काम करो। तो ये हाल है हमारे Bastar का किसानों का। यहाँ अधिकतर बाढ़ आते ही रहता है और इसका कोई उपाय है नहीं है और इसीलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा फसल का नुकसान होता है। तो आपका विचार क्या है, मुझे कमेंट कीजिएगा कि किसान क्या करें, कि धान की फसल लगाएं तो कोई और चीज़ की फसल लगाएं यहाँ पे, या सरकार कोई मदद करें। इसलिए एक गीत बना हुआ है, मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती। हम तो सोना उगाना चाहते हैं, हीरा उगाना चाहते हैं, लेकिन जो पानी है वो उगाने नहीं देता, अधिक होने से फसल ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों, आपने देखा कैसे बाढ़ से।